है गाइस तो आज की वीडियो में लोग sketchbook दूर करेंगे तो let's start सबसे पहले ये माद दूर्गा की drawing जिसे मैंने दूर्गा पूजा पे बनाया था और इसे artline की pencil लुज़ करके बनाया था इसका result बहुत ही अच्छा लागा मुझे और फिर सकेंड ये सुबाश्यान बोजी की drawing जिसे मैंने oil pastel और pencil sketch करने के लिए मैं हमें इसा artline की pencil लुज़ करता हूँ और फिर्ड ये विकी कॉशल की drawing जिसे मैंने भी artline की pencil लुज़ करके बनाया था और इसका result बहुत ही अच्छा लागा मुझे को मैंने detailing बहुत ही किया था and fourth ये मादुर्गा की drawing again इसे मैंने दो साल पहले बनाया था with five crystal pencil तब मुझे उतनी sketch के बारे में पता नहीं था और उसके बाद श्री राम जी की drawing इसे मैंने डॉम्स की pencil color से बनाया था और इसके बीच में नाक के बीच में कुछ scratch आ गया था पर जो भी इसका result ही बहुत ही अच्छा लगा मुझे और उसके बाद श्री राम लाला की drawing जिसे मैंने pencil केसे बना रहा हूँ अभी ये पूरी complete नहीं हुए है और उसके बाद ये चाट पूजा की drawing जिसे मैंने चाट पूजा भी बनाया था पेशली एंस पे उतना अच्छा response नहीं रहा था और उसके बाद हनुवान जी की drawing जिस अभी मैंने इत्री साइस पे किया था और ओयल पेशली उसको करके बनाया था और इसका भी दिजल बहुत ही अच्छे लगा मुझे और बस आज की वीडियो पे तना ही तो मिलते है इस वीडियो के अगले पार्ट में तबहे के लिए जैशी राम यही सब कुछ थे मेरे artwork जो सब्सक्राइब ने दोजया ताइस में बनाये थे